इस वीडियो में हम बहुत आसानी से सीखेंगे कि Direction Ratio और Direction Cosine कैसे निकाले जाते हैं किसी लाइन के। अगर दो पॉइंट दिए हुए हैं, मान लीजिए कि दो पॉइंट दिया हुआ है, एक पॉइंट ए दिया हुआ है, एक पॉइंट बी दिया हुआ है, तो इन दोनों की मदद से कैसे हम इस लाइन का Direction Ratio या Direction Cosine निकालेंगे। तो यहाँ देखिए क्वेश्चन में दिया हुआ है कि दो पॉइंट हैं, एक पॉइंट ए है, एक पॉइंट बी है, उसके कोऑर्डिनेट दिए हुए हैं और क्वेश्चन में पूछा गया है कि फाइंड Direction Ratio और Direction Cosine of A B. Video last तक हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए हमने यहाँ पर लिख लिया है ए को यहाँ पर लिख लिया, बी को यहाँ पर लिख लिया, फिर यहाँ पर समझने के लिए ए को X one Y one Z one लिख लिया और बी को X two Y two Z two लिख लिया। तो आपको ये याद रखना है कि जो Direction Ratio होते हैं उसको हम डिनोट करते हैं ए बी सी से। तो ए बी सी से अब ए को निकालने का तरीका ये होता है, यहाँ पे देखिए हमने X one Y one Z one लिख लिया, यहाँ पर X two Y two Z two लिख लिया। अब ए निकालने के लिए क्या करेंगे हम, एक्स टू में से एक्स वन को घटाएंगे, बी निकालने के लिए वाई टू में से वाई वन को घटाएंगे, जेड और सी निकालने के लिए जेड टू में से जेड वन को निकाल लिखेंगे। यहाँ पर देखिए इसको करके हमने सॉल्व कर लिया है और इससे हमारे को ए बी सी की वैल्यू आ गई है two five three. Copy pen निकाल लीजिए और साथ साथ करिए। अब हमारे को यहाँ पर हमारे Direction Ratio निकल गए हैं। जैसे कि हमारे से क्वेश्चन में पूछा गया था कि फाइंड Direction Ratio, तो पहला पार्ट हमने सॉल्व कर लिया है। दूसरे पार्ट में पूछ रहे हैं कि फाइंड Direction Cosine. अब Direction Ratio अलग होता है, Direction Cosine अलग होता है। Direction Ratio A B C हो गया। कोसाइन निकालने के लिए हमको एक आर और निकालना पड़ेगा। आर को क्या लिखते हैं, जो हमारे ये Direction Ratio आए हैं इसका अंडर रूट करके स्क्वायर कर दो तो हमारे आर की वैल्यू आ जाएगी। यहाँ पे आर आ गया है under root thirty eight. Direction Ratio को हम डी आर भी लिखते हैं और उसको लिखते हैं हम Direction Ratio को ए बी सी से। Direction Cosine को हम एल एम एन से डिनोट करते हैं और हम उसको डी सीज भी कहते हैं। तो सिंपल क्या करना है, पहले आपने जो Direction Ratio निकाला है उसको आर से डिवाइड कर दीजिए। जो भी आपने डी आर निकाले हैं उसको आर से डिवाइड कर दीजिए तो आपका Direction Cosine आ जाएगा। तो देखिए ये Direction Ratio है, इसको आप आर से डिवाइड कर दिया तो Direction Cosine आ गया। इस तरीके से एल एम एन तीनों आ गए हैं। एक बार यहाँ पर फिर से समझ लेते हैं। देखिए कि अगर दो पॉइंट हैं X one Y one Z one और एक X two Y two Z two, तो उसका Direction Ratio निकालने के लिए उसको डी आर जो होते हैं उसको ए बी सी से लिखते हैं, Direction Cosine को एल एम एन से लिखते हैं। तो जो Direction Ratio का ए है उसको लिखेंगे X two minus X one, B को लिखेंगे Y two minus Y one और सी को लिखेंगे Z two minus Z one. तो हमारा ए बी सी आ गया है। आर निकालने के लिए हम लिखेंगे under root A square plus B square plus C square. Direction Cosine क्या हो जाएंगे, रेशो को आर से डिवाइड कर दो, तो जो डी आर है, ए को आर से करा, बी को आर से करा, सी को आर से करा, तो आंसर आ गया है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बहुत अच्छे वीडियोस देखने के लिए, समझने के लिए। आसान से सारा मैथ साइंस को मैं समझाऊंगा। कोई भी आप वीडियो देखेंगे, आपने चैप्टर नहीं भी पढ़ रखा है फिर भी आपको समझ में आएगा।